शहर के अनतपुरताना शेत्र के विनोबा भावे नगर इलाके में सुनसान जगा पर शौग मिलने से हड़कम्प मच गया मृतक की शरीर पर चोट के निशान मिले हैं सूचना पर पुलिस के आला अधिकारी मोके पर पहुँचे और FSL वा डोग स्कायट को मोके पर बुलाया गया मृतक की पहचान केशोपुरा निवासी के रूप में हुई राजकुमार रविवार को घर से निकला था जो वापस नहीं लोटा परिजनों ने सोमवार को महावी नगर थाने में गुमशुद की दर्ज करवाई थी जिसके बाद मंगलवार सुभा संदिक दाहलत में राजकुमार का शओ मिला राजकुमार की कमर पीट वा हाथ पर कट लगा हुआ था और खून निकला हुआ था पोलिस ने शाओ को पोस्ट मार्टम रूम में रखवाया है परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है पोलिस मामने गी परताल में जुट गई है प्रकर्ण दर्ज था इस संब्ध में इसे चो माविण नगर से संपर्ख किया गया तो उससे ही अवगत हुआ कि राजसर्मा नाम का लड़का कि वहां उनके यह प्रकर्ण दर्ज है इस संब्ध में आये उसकी सिनाक्तिएगी तो यह वही लड़का था जो परसों से अपने गर से निकला हुआ था परतम दस्ट्रा देखने से बोड़ी पे कईज के कटनूमा निशान है और कफी भी ब्लेड मोके पे मिला है जिससे लगता है कि किसी तरह की चाकुना माव या इस तरह की चीज साब चीज से इसके साथ को गटना कारीत की गई है